हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में और मैं हूं अरविंद यादव। बच्चों, MPPAT की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए सबसे पहले एक महत्वपूर्ण सूचना ये है कि बच्चों, इस समय सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो है फॉर्म भरना। तो फॉर्म आप लोग भर दें, लास्ट डेट का इंतज़ार ना करें। लास्ट डेट आपको पता है कि कल है, कल है तो फॉर्म आज ही फिल कर दें। किसी कंडीशन में यदि आपका रह गया है फॉर्म तो फॉर्म फिल कर दीजिएगा, ठीक है ना, क्योंकि साइट आज से मुझे लगता है व्यस्त हो जाएगी, बिजी आएगी, तो आपको बहुत समस्या का सामना करना पड़ेगा। मैं उस दिन से ही, जिस दिन से फॉर्म आया उस दिन से एक लगातार कह रहा हूँ कि फॉर्म भर ही दें, पीछे ना हटें, ठीक है ना। तैयारी बाद में, पहले फॉर्म भरना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। कई बार बच्चे तैयारी बहुत अच्छी हो जाती है और लास्ट में क्या होता है, उनका फॉर्म नहीं भरा हो पाता है, तो ये बहुत बड़ा दुख होता है, बहुत बड़ा दर्द होता है, इसलिए मैं आपसे कहूँगा, ठीक है। बाकी तैयारी में जो लगे हुए हैं छात्र, उनसे बार बार यही कहूँगा, तैयारी को ना छोड़ें और अच्छे से तैयारी करते रहें। प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं आपको समय समय पर पर डे आपको एक वीडियो ला रहा हूँ प्रैक्टिस टेस्ट का। जितना हो सके प्रैक्टिस कर लीजिए, थ्योरी आपकी कंप्लीट होना चाहिए, तभी आपको प्रैक्टिस समझ में आएगी। अच्छा, एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ कि बच्चों, जो कम्युनिटी पर मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आपको जो क्वेश्चन डालता हूँ, उसमें बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन, ज़्यादातर कल दो तीन क्वेश्चन, कल हर दिन दो क्वेश्चन डालता हूँ, तो आप गलतियाँ कर रहे हैं, तो देखें आप लोग कहाँ गलती कर रहे हैं। भेड़ चाल ना चलें कि किसी एक ने वोट कर दिया वही दूसरा वाला कर रहा है, तीसरा वाला, सब वोट उसी पे कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता। आपको पता हो तो ही आप वोट दें, समझ में आ रहा है ना। पता होना चाहिए आपको क्वेश्चन, अगर आपको नहीं आता है तो उसको चेक करके आप आंसर दें, समझ में आ रहा है ना। चेक कर लें कि क्या सही है। भेड़ चाल में बहुत सारे बच्चे गलतियां कर रहे हैं कि तीन दो तीन सौ वोट पड़ रहे पड़ते हैं, तीन सौ चार सौ जो भी वोट आते हैं वहाँ पर, जो कम्युनिटी पे मैं क्वेश्चन डालता हूँ उस पर, तो उसमें बच्चे गलत गलत आंसर दे रहे हैं, तो उसको थोड़ा सा चेक करें और चेक करके आप आंसर दें, ठीक है ना। चलिए, क्या होता है, जिसके वोट ज़्यादा होते हैं उसी में पटक देते हैं सब लोग, तो ये सबसे बड़ी गलती करते हैं बच्चे। बहुत सारे क्वेश्चन गलत दिए हैं आपने आंसर, पर कोई बात नहीं है बच्चों। प्रैक्टिस टेस्ट है, महत्वपूर्ण प्रश्न है MPPAT के, पूरा जरूर देखें, बहुत महत्वपूर्ण है, अगर पूरा देख लें। फसल उत्पादन और एनिमल हस्बेंड्री, ज़्यादातर बच्चों की प्रैक्टिस बहुत अच्छी चल रही होगी, बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। क्रॉप एनिमल में तो कोई दिक्कत आने वाली उनको नहीं है। अब थोड़ा सा एलिमेंट ऑफ साइंस उनको थोड़ा सा करते चलिए, अच्छे से पढ़ते चलिएगा, ठीक है। और जिन बच्चों की अच्छी तैयारी चल रही है उनसे कहना चाहूँगा पीछे मुड़ के ना देखें। सफलता का एक शर्त होती है, सफलता की एक ये समझ लीजिए आप लोग कि अगर सफल होना है तो पीछे मुड़ के आपको देखना ही नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते जाना है, सफलता एक दिन आपके कदमों में ज़रूर होगी, ठीक है ना। चलिए, तो ज़्यादा समय ख़राब नहीं करेंगे और इस वीडियो की हम लोग शुरुआत कर लेते हैं। क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, लास्ट तक देखें, जिससे आपकी प्रैक्टिस, आपको एक आइडिया लग सके कि किस प्रकार के प्रश्न आप एग्जाम में बन सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, बाकी MPPAT crash course notes PDF यदि लेना चाहते हैं, मोबाइल नंबर नीचे दे रखे हैं, आप लोग ले सकते हैं। समय कम है, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की अब ज़रूरत है, ठीक है। चलिए, स्क्रीन पर। बच्चों, पशुओं के सींगों में प्रथम छल्ला कितनी आयु पे बनता है? जी हाँ बच्चों, आपको पता होना चाहिए कि पशु के छल्ले देखकर हम पशु की आयु ज्ञात कर सकते हैं। तो पहला जो छल्ला है वो कितनी उम्र पर बन जाता है? दो वर्ष की उम्र पर, चार वर्ष की उम्र पर, तीन वर्ष की उम्र पर और डी है आपका पाँच वर्ष की उम्र पर। तो बच्चों, आपको याद रखना है पशुओं के सींगों में प्रथम छल्ला कितनी आयु पर बनता है? ध्यान रहे तीन वर्ष की आयु पर। क्यों? दो वर्ष तक कोई छल्ला नहीं आता, तीसरे वर्ष एक छल्ला आता है तो आप लोग कह सकते हैं उसकी उम्र कितनी हो चुकी है। एक छल्ला अगर उसके सींग पर है तो उसकी आपकी उम्र हो चुकी है तीन वर्ष। ठीक है ना। आप बस कुछ नहीं करना, जितने छल्ले हैं उसमें प्लस टू कर देना है, क्योंकि तीन साल में एक छल्ला आता है तो आप ध्यान रखेंगे इसमें प्लस कितना कर देना है, दो प्लस कर देना जितने छल्ले हैं उतना, तो आपको पशु की उम्र ज्ञात हो जाएगी। भारत में गाय की सबसे भारी नस्ल कौन सी है? जी हाँ बच्चों, भारत में आपको बताना है कि सबसे भारी नस्ल कौन सी है। नागौरी, अमृत महल, कांकरेज, साहिवाल। भारी मतलब बहुत वजनदार होती है। कौन सी नस्ल होती है वो आपको बताना है, नागौरी, अमृत महल, कांकरेज या साहिवाल। तो बच्चों, भारत में गाय की सबसे जो भारी नस्ल है वो है आपकी कांकरेज। कांकरेज आपकी सबसे भारी नस्ल है। ठीक है, और बाकी मैं आपको थोड़ा सा और बता देता हूँ बच्चों, जो साहिवाल नस्ल है इसका दूध सबसे अधिक मीठा होता है, क्योंकि इसके दूध में सबसे अधिक क्या पाया जाता है, लैक्टोज पाया जाता है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट है आपका, विश्व में सबसे ज़्यादा अंडा उत्पादन वाली मुर्गी की नस्ल कौन सी है? वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा एग प्रोडक्शन करने वाली मुर्गी की नस्ल कौन सी है? ए है प्लाउ माउथ रॉक, बी है रोड आइलैंड रोड, सी है वाइट लेगहॉर्न और डी है असील। तो बच्चों, विश्व में सबसे ज़्यादा अंडा उत्पादन करने वाली नस्ल है आपकी व्हाइट लेगहॉर्न। व्हाइट लेगहॉर्न लगभग 250 से 300 अंडे आपके देती है। ठीक है बच्चों, और बाकी याद रखना, असील जो मुर्गी है ना बच्चों, इसका उपयोग जनरली मैं आपको बताऊं मनोरंजन के लिए किया जाता है। और मनोरंजन का मतलब ये मुर्गे जो उनके होते हैं ना, उनको आपस में लड़ाया जाता है असील नस्ल में। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं हम लोग, भारत में कृषि क्षेत्र से प्राप्त कुल आय में पशुपालन का कितना हिस्सा है? Twenty percent, twenty five percent, thirty percent या फोर्टी परसेंट। तो भारत में कृषि क्षेत्र से प्राप्त कुल आय का पशुपालन में जो हिस्सा है, पशुपालन का हिस्सा कितना है, वो है थर्टी परसेंट। कितना है? थर्टी परसेंट पशुपालन का हिस्सा है।
दो भागों में बटा हुआ खुर किसका नहीं होता? खुर तो आप सब लोग जानते होंगे, तो इनमें से ऐसा कौन सा पशु है जिनका खुर दो भागों में बटा नहीं होता? भैंस का, ऊंट का, भेड़ का या गाय का? तो बच्चों आपका जो ऊंट होता है ना, ऊंट का खुर दो भागों में बटा नहीं होता। बाकी भैंस, भेड़, गाय इन सबका खुर दो भागों में बटा होता है। आगे हम बात करें बच्चों, कैंडलर की सहायता से अंडों में भ्रूण का पता लगाने के लिए पहला परीक्षण कब करते हैं? कैंडलर एक यंत्र होता है, उसके द्वारा हम लोग पता करते हैं कि अंडा फर्टिलाइज्ड है या नहीं है, उसमें भ्रूण है या नहीं है। तो हम पता करते हैं सात दिन बाद, तीन दिन बाद, चौदह दिन बाद या नौ दिन बाद। तो बच्चों कैंडलर की सहायता से अंडों में भ्रूण का पता लगाने के लिए हम कब करते हैं? लगभग सात दिन बाद। सात दिन बाद हमें पता करने लग जाते हैं कि अंडा फर्टिलाइज्ड है कि नहीं है। भारत में गाय गौ पशु नस्लों में डेयरी की सबसे अच्छी नस्ल कौन सी है? भारत में, भारत की बात कर रहे हैं, गौ पशु नस्लों में डेयरी की सबसे बेस्ट नस्ल है हरियाणा, गिर, मालवी या साहिवाल। बच्चों साहिवाल एक ऐसी नस्ल है जो सबसे अधिक दूध उत्पादन करती है भारतीय नस्लों में। भारतीय नस्लों में सबसे अधिक दूध उत्पादन साहिवाल करती है, इसलिए इसे डेयरी नस्लों की सबसे बेस्ट नस्ल माना जाता है। इसको लौला के नाम से जानते हैं क्योंकि इसकी त्वचा जो होती है ढीली होती है, इस कारण इसको लौला के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, चलिए इसका उत्पत्ति स्थान भी थोड़ा सा याद रख लेना। इसका मोंटगोमरी पाकिस्तान इसका उत्पत्ति स्थान है। दूध का पाश्चरीकरण अल्ट्रा हाई टेम्परेचर विधि से करने पर दूध का कितने समय तक गर्म करते हैं? दूध को कितने समय तक गर्म करते हैं? एक से पाँच मिनट तक, एक से पाँच घंटे तक, एक से पाँच सेकंड तक, एक से पाँच दिन तक। तो बच्चों अल्ट्रा हाई टेम्परेचर मेथड से दूध को एक से पाँच सेकंड तक गर्म करते हैं। आप लोग विश्वास नहीं कर रहे होंगे, एक से पाँच सेकंड बस। जी हाँ, अल्ट्रा हाई टेम्परेचर में टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो तापमान ज़्यादा होने के कारण दूध को हम लोग इतने सेकंड तक ही गर्म कर सकते हैं। विश्व की सबसे सुंदर, जी हाँ, डेयरी पशुओं में गाय की नस्ल कौन सी है? विश्व की सबसे सुंदर नस्ल कौन सी है गाय की जो देखने में बहुत सुंदर लगती है? ये है साहिवाल, बी है आयरशायर, सी है जर्सी और डी है करनफिज। तो बच्चों विश्व की सबसे सुंदर नस्ल कौन सी है गाय की, याद रखना वो है आपकी आयरशायर। आयरशायर नस्ल देखने में बहुत सुंदर लगती है, ठीक है। और बाकी तो आप लोग जानते हैं करनफिज जो आपकी नस्ल है ये आपकी जो है आ, संकर वेराइटी, संकर नस्ल है गाय की। और जर्सी जो है ये जर्सी आपकी सबसे ज़्यादा फैट परसेंट पाया जाता है विदेशी नस्लों में। साहिवाल का सबसे ज़्यादा मीठा होता है भारतीय नस्लों में, ये आपको पता ही है, ठीक है। चलिए बछड़ों में सींग रोधन का सबसे उपयुक्त आयु कितनी होती है? सींग रोधन मतलब उनके सींग काटे जाते हैं तो कितनी उम्र पर बेस्ट रहता है? चार से छः दिन, एक माह, छः माह, एक वर्ष। तो याद रखें बछड़ों में जो सींग रोधन है सबसे उपयुक्त आयु है चार से छः दिन। कब होती है? चार से छः दिन सबसे बेस्ट माना जाता है। सपरेटा दूध में वसा की मात्रा कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए? जी हाँ, जो सपरेटा दूध होता है उसमें वसा की जो मात्रा है वो कितने से अधिक नहीं होना, जीरो पॉइंट वन परसेंट, एक प्रतिशत, जीरो पॉइंट फाइव प्रतिशत या फाइव प्रतिशत। तो बच्चों याद रखें आंसर इसका सही होगा जीरो पॉइंट वन परसेंट। सपरेटा दूध वह दूध होता है, क्रीम निकालने के बाद बचा हुआ जो दूध होता है उसे हम सपरेटा दूध कहते हैं, और उसमें जो फैट रहता है ना वो पॉइंट वन परसेंट से अधिक नहीं होता है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट आपके क्वेश्चनों की ओर। चलिए बच्चों आपको बताना है बील का कुल कौन सा है। बील जो होता है ना, इसको हम लोग अलग अलग नामों से जानते हैं अपने अपने क्षेत्र में। बील चिपकाने वाला इसमें एक पदार्थ होता है, म्यूसिलेज पाया जाता है जनरली, इसलिए चिप चिपकता है। और इसका कुल की बात कर रहे हैं तो सेपेंडेसी, रूटेसी, रोजेसी या मिर्टेसी। तो बील का जो कुल है बच्चों वो कौन सा है आपका? वो कुल है आपका रूटेसी, क्योंकि सभी आपके जितनी भी खट्टे फल होते हैं, नींबू है, संतरा है, माल्टा है और जो भी है, तो उनका सबका कुल रूटेसी है और उसी के अंतर्गत आपका बील आता है। विशेष आप लोग याद रखना। बाकी सेपेंडेसी जो कुल है वो आपका किसका है सबको पता है। सेपेंडेसी कुल आपका किसका है पता है कि नहीं? बेर का, ठीक है ना। ये आपको पता है। मिर्टेसी आपका अमरूद का और जामुन का है, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा आप लोग याद रखेंगे। भारत में कौन से फल का निर्यात सर्वाधिक मात्रा में होता है? भारत में कौन से फल का निर्यात दूसरे देश में सर्वाधिक किया जाता है? तो याद रखना आम का निर्यात सब जगह किया जाता है, निर्यात सबसे ज़्यादा किया जाता है। अंगूर, केला, नींबू वर्गीय आम, तो आम का सबसे ज़्यादा किया जाता है। म्यूसिलेज किस औषधीय पौधे के छिलके में पाया जाता है? सोनामुखी, ईसबगोल, सर्पगंधा या अश्वगंधा। तो बच्चों म्यूसिलेज जो औषधि है वो आपके किसके छिलके में पाया जाता है? ईसबगोल। ईसबगोल की जो भूसी होती है ये बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। इसमें म्यूसिलेज पाए जाने के कारण पशु को ये खिलाई जाती है, जिससे ये औषधि का काम करती है और जैसे कब्ज वगैरह कुछ होता है तो उसमें ये बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। नेक्स्ट है बच्चों, फल गिरने को नियंत्रित करने वाला रसायन कौन सा है? फल गिरने को नियंत्रित करने वाला रसायन कौन सा है? Indole butyric acid, naphthalene aceticum, एब्सिसिटिकम, एब्सिसिक अम्ल है, टू फोर डाइक्लोरोफिनॉक्सिक एसिड है। तो बच्चों आपको बताना है फल गिरने को नियंत्रित करने वाला कौन सा केमिकल है। तो याद रहे बच्चों, फल को गिरने से जो रोकता है वो रोकता है N A A, naphthalene acetic acid. Clear.
नेक्स्ट है आपको बहुभ्रूणता किस फल में पाई जाती है? बहु मतलब बहुत और भ्रूण मतलब भ्रूण, ठीक है ना। तो बहुत सारे एम्ब्रियो जो पाए जाते हैं वो कौन से फलों का एक गुण है? तो याद रखना आम में, सिट्रस फल में, जामुन में या उपरोक्त सभी में। तो बच्चों बहुभ्रूणता सबसे अच्छी बात है इन तीनों में ही पाई जाती है। सिट्रस फल, नींबू, संतरा जो भी है, आम सब जानते हैं, जामुन भी सब लोग जानते होंगे। तो बच्चों ये आपकी बहुभ्रूणता इन फलों में पाई जाती है। नेक्स्ट है आपका वाटर लॉगिंग परिस्थिति के प्रति समय असम अति असंवेदनशील फल वृक्ष कौन सा है? वाटर लॉगिंग की परिस्थिति के प्रति तो केला, पपीता, आम या डी है अनार। तो बच्चों अति संवेदनशील मतलब ये होता है कि वाटर लॉगिंग, वाटर लॉगिंग का मतलब होता है कि पानी को, पानी अगर भर रहा हो वहाँ पर वो फल खड़ा हो तो उसको झेल नहीं सकता है। तो वो है आपका कौन सा बच्चों आपको बताना है, पपीता। पपीता ज़्यादा पानी को नहीं झेल सकता है और वहाँ पर वो ख़त्म होने के चांस रहते हैं, उसकी जड़ गल जाती है। ठीक है, आगे है बच्चों निम्नलिखित में से कौन सा आम का बौना मूल वृंत है? ओलूर, करेला, आम्रपाली या चौसा। तो बच्चों मूल वृंत की बात कर रहे हैं, रूट स्टॉक कौन सा है, वो भी बौना। तो याद रखें बौना जो मूल वृंत है वो आम का कौन सा है, वो है ओलूर, ठीक है ना। और बौनी वेराइटी कौन सी है, वो है आम्रपाली, सबको पता होगा। आगे बात करें आंवला फल में आंतरिक क्षय का कारण क्या है? आंवला का जो फल होता है उसमें इंटरनल नेक्रोसिस हो जाता है, उसका कारण क्या है? तो याद रहे उसका कारण है बोरोन की कमी। बोरोन की कमी से क्या होता है, आंवला में आंतरिक क्षय हो जाता है, मतलब उसकी जो कोशिका होती हैं या जो टिश्यू होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, उसको आंतरिक क्षय ऊतक कहा जाता है, इंग्लिश में इंटरमिनल नेक्रोसिस कहते हैं। आगे अगर हम बात करें भारत सरकार द्वारा फूड प्रोडक्ट ऑर्डर किस वर्ष लागू किया गया था? जी हाँ बच्चों, भारत सरकार द्वारा फूड प्रोडक्ट ऑर्डर किस वर्ष लागू किया गया था? 1920, 1955, 1945 या 1975। तो भारत सरकार द्वारा जो फूड प्रोडक्ट ऑर्डर था वो लागू किया गया था सन 1955 में, याद रहे सन 1955 में। क्रीपर किस पौधे की बौनी किस्म है? बहुत अच्छा प्रश्न है। क्रीपर किस पौधे की बौनी किस्म है? पपीता की, केले की, आम की या खजूर की? तो बच्चों याद रखना क्रीपर आपकी आम की बहुत ही महत्वपूर्ण एक वैरायटी है। जेली का उपयुक्त पीएच मान होता है कितना? चार से चार पॉइंट पाँच, दो से दो पॉइंट तीन, तीन पॉइंट सात से चार पॉइंट दो या पाँच पॉइंट चार से छः पॉइंट चार। तो जेली का जो उपयुक्त पीएच मान होता है, सबसे बेस्ट पीएच मान होता है, वो होता है तीन पॉइंट सात से चार पॉइंट दो। कृषि और प्रसंस्कृत उत्पाद विकास अथॉरिटी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? कृषि और प्रसंस्कृत उत्पाद विकास अथॉरिटी की जो स्थापना है बच्चों कब की गई थी? उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ पिचासी या उन्नीस सौ नब्बे। तो बच्चों याद रखें ये उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे।
नेक्स्ट है बच्चों, कुष्मांड कुल की सब्जियों के लिए कौन सी भूमि उपयुक्त नहीं होती है? कुष्मांड कुल का मतलब होता है कुकुरबिटेसी जो कुल होता है, जिसमें आपके क्या आते हैं, इसमें आपके कद्दू, लौकी, तोरई, ये सब चीज़ें आती हैं ना, खरबूज, तरबूज। तो उन वो सब्जियां जो होती हैं वो कौन सी भूमि के लिए, उनके लिए कौन सी भूमि अच्छी नहीं होती है? अम्लीय भूमि, क्षारीय भूमि, अम्लीय एवं क्षारीय भूमि और डी है आपका उदासीन भूमि। तो याद रखना जो कुकुरबिटेसी या कुष्मांड कुल की सब्जियां होती हैं ना, उनके लिए जो आपका जो आपका भूमि है वो कौन सी बेस्ट नहीं रहती, ध्यान रखना वो नहीं रहती अम्लीय। अम्लीय भूमि में इनको हम लोग नहीं उगा सकते हैं, ध्यान रहे। आलू का कंद बनने के लिए कितने डिग्री तापमान आवश्यक होता है? 21 से 23 डिग्री, 17 से 19 डिग्री, 25 से 27 डिग्री या 15 से 17 डिग्री। तो आलू आपकी रबी ऋतु की फसल है, रबी ऋतु की सब्जी है, इस समय क्या रहता है, टेम्परेचर कम रहता है, तो इसके लिए सबसे बेस्ट जो टेम्परेचर होता है वो होता है 17 से 19 डिग्री, ठीक है, याद रहे। आगे बात करें निम्नलिखित में से कौन सी पूरक फसल आम के बगीचे के लिए बेस्ट है? तो निम्नलिखित में से जो पूरक है, मतलब आम का बगीचा लगा हुआ है, उसमें कौन सी फसल हम बीच में ले सकते हैं? पपीता को, आंवला को, अंगूर को या अनार को। तो बच्चों याद रखना पूरक या सप्लीमेंट क्रॉप्स के रूप में हम लोग ले सकते हैं पपीता। पपीता का साइज छोटा होता है, बोले तो पपीता का पेड़ छोटा होता है, तो उसको हम लोग जो खाली जगह है आम के बाग में वहाँ पर इसको लगा सकते हैं। नेक्स्ट है फूल गोभी में ब्लांचिंग क्रिया सामान्यतः कौन सी किस्मों में अपनाते हैं? बच्चों फूलों में जो ब्लांचिंग की क्रिया होती है, ब्लांचिंग का मतलब ये होता है कि उसकी जो फूल गोभी है उसके ऊपर का जो वाइट भाग होता है उसको ढकने के लिए क्या करते हैं, इधर उधर के जो आसपास के पत्ते होते हैं उस गोभी के, तो उस गोभी को ऊपर रख के रबड़ से बांध देते हैं जिससे उस फूल को कोई नुकसान ना हो, है ना। तो ये जो क्रिया की जाती है अगेती, पछेती, मध्यम या उपरोक्त सभी में। तो याद रहे फूल गोभी में जो ब्लांचिंग की क्रिया है वो आपकी अगेती किस्मों में की जाती है। किसमें की जाती है? अगेती किस्मों में की जाती है। कृष्णा और कंचन किसकी किस्में हैं? कृष्णा और कंचन बहुत महत्वपूर्ण वैरायटी हैं जो किसकी हैं आपको बताना है। ए आम की हैं, बी आंवला की हैं, सी अंगूर की हैं, डी अमरूद की हैं। तो बच्चों कृष्णा और कंचन बहुत महत्वपूर्ण वैरायटी हैं दोनों, ध्यान रखना, और दोनों ही आपकी आंवला की बहुत ही महत्वपूर्ण वैरायटी हैं। पौधे लगाने की षटभुजाकार प्रणाली विधि में वर्गाकार विधि की तुलना में कितने प्रतिशत अधिक पौधे लगाए जा सकते हैं या जाते हैं? जी हाँ बच्चों, जो मेथड होते हैं ये आपके बाग लगाने के, तो षटभुजाकार मेथड में कितने अधिक लगा सकते हैं वर्गाकार मेथड की अपेक्षा? दस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, बीस प्रतिशत या पच्चीस प्रतिशत। तो बच्चों याद रखें इसमें हम लोग कितने लगा सकते हैं, वो ध्यान रखना पंद्रह प्रतिशत अधिक पौधे लगाए जा सकते हैं। दुग्धशाला में बर्तनों की सफाई हेतु सर्वाधिक कौन सा धावन प्रयोग किया जाता है? जी हाँ, बर्तनों को धोने के लिए दुग्धशाला में किसका उपयोग किया जाता है? अम्लीय धावन का या क्षारीय धावन बोले सोडा कह सकते हैं, क्षारीय सोडा का, उपयुक्त दोनों का या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ध्यान रखना दुग्धशाला के बर्तन चिकने हो जाते हैं तो उनको साफ करने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? मोस्टली क्षारीय साबुन का या क्षारीय धावन सोडा का उपयोग किया जाता है।
परजीवियों का म्यूजियम किसे कहते हैं या कहलाती है? गाय को, भैंस को, बकरी को या भेड़ को? तो परजीवियों का म्यूजियम तो सब लोग जानते होंगे, परजीवियों का म्यूजियम कहा जाता है भेड़ को। किसको? भेड़ को। ठीक है, चलिए, दूध दोहन की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? दूध दोहन की सबसे उपयुक्त विधि आपको बताना है कि दूध किस प्रकार से कौन सी विधि से निकालना चाहिए। मशीन द्वारा निकालना चाहिए या चुटकी विधि दो उंगलियों की सहायता से निकालना चाहिए, पूर्ण हन बिल्कुल पूर्ण हाथ की उंगलियों और गद्दी की सहायता से निकालना चाहिए, या डी है अंगूठा व उंगलियों की सहायता से निकालना चाहिए। तो दूध दोहन की सबसे जो बेस्ट मेथड है वो है बच्चों पूर्ण हस्त दोहन विधि, पूर्ण हस्त दोहन विधि। रेंडर पेस्ट रोग का कारण क्या है? बिल्कुल इसको पशु प्लेग बोला जाता है। क्या बोला जाता है? पशु प्लेग। ध्यान रखें, तो पशु प्लेग इंग्लिश में रेंडर पेस्ट का रोग का कारण क्या है? जीवाणु, विषाणु, कवक या प्रोटोजोआ। तो रेंडर पेस्ट रोग का मुख्य जो कारण है वो है विषाणु, और विषाणु का नाम है मोरबिली विषाणु। विषाणु को इंग्लिश में वायरस भी कहा जाता है, कंफ्यूज बिल्कुल आप ना हो। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट आपके प्रश्न की ओर। नेक्स्ट है बच्चों आपको इंसेक्टिसाइड एक्ट कब लागू हुआ? जी हाँ, इंसेक्टिसाइड एक्ट लागू कब हुआ था ये आपको बताना है। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में, वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में, वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में या वर्ष उन्नीस सौ छियासी में। तो बच्चों इंसेक्टिसाइड जो एक्ट था वो लागू कब हुआ था याद रखना, पारित तो उन्नीस सौ छियासठ में हो गया था, लेकिन लागू हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ में। कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ अड़सठ में। दो पंक्तियों के मध्य दूसरी फसल को उगाना क्या कहलाता है? दो फसलें, हम दो पंक्ति किसके ले ली, एक फसल के ले ली और बीच में कोई और दूसरी फसल ले ली तो उसको क्या कहा जाता है? उसको रोइंग कहते हैं या रो स्पेसिंग कहते हैं, कैश क्रॉपिंग कहते हैं या इंटरक्रॉपिंग कहते हैं। तो याद रखना उसको क्या बोला जाता है, उसको इंटरक्रॉपिंग कहा जाता है। केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? सब लोग जानते हैं केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान मुंबई, पंतनगर, कोयम्बटूर या लखनऊ। तो याद रखें केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान जो स्थित है वो है आपका लखनऊ में, ठीक है ना। बाकी शुगर केन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? वो आपका कोयम्बटूर तमिलनाडु में स्थित है। शुगर केन ब्रीडिंग मतलब गन्ना प्रजनन संस्थान। नेक्स्ट है आपका किस खाद में पौधों के लिए आवश्यक लगभग सभी पोषक तत्व उपलब्ध होते हैं? कौन सी ऐसी खाद है जिनमें आवश्यक लगभग सभी न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं? गोबर की खाद, इसको एफ बाई एम के नाम से जानते हैं, डी ए पी में, एम ओ पी में या सी ए एन में, ठीक है ना। तो एफ बाई एम बोले तो इसका पूरा नाम क्या होता है? फार्म यार्ड मैन्योर, इसको गोबर की खाद भी कहते हैं और इसमें ही आपके लगभग सभी आवश्यक पोषक तत्व पाए जाते हैं, इसमें ही लगभग सभी आवश्यक पोषक तत्व पाए जाते हैं। किस फसल वर्ग की जल मांग सर्वाधिक है? किस फसल वर्ग की जल मांग सर्वाधिक है? ज्वार एवं आलू, गन्ना एवं आलू, जौ एवं गेहूँ, अलसी एवं बाजरा। तो बच्चों बताना आपको है कि सबसे ज़्यादा वाटर की, जो वाटर रिक्वायरमेंट होती है किस फसल की होती है। तो याद रहे बच्चों सबसे ज़्यादा वाटर रिक्वायरमेंट गन्ना एवं आलू की होती है। गन्ना के लिए बहुत पानी चाहिए, उसी प्रकार से आलू के लिए भी पानी की ज़्यादा आवश्यकता होती है।
नेक्स्ट है, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? टिक्का डिजीज किस क्रॉप से रिलेटेड है? धान से, बाजरा से, कपास से या मूंगफली से? तो बच्चों टिक्का रोग जो होता है वो आपका किस में लगता है? मूंगफली में लगता है। सर्कोस्पोरा पर्सोनेटा नामक फंगस के द्वारा ये मूंगफली को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। किस उर्वरक में अधिक नाइट्रोजन पाई जाती है? कैन यानी कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट में, डीएपी डाइअमोनियम फास्फेट में, एएसएन अमोनियम सल्फेट नाइट्रेट में या एएस अमोनियम सल्फेट में। तो याद रखना आपका एएसएन अमोनियम सल्फेट नाइट्रेट में आपकी सबसे अधिक नाइट्रोजन पाई जाती है, तीस से बत्तीस परसेंट लगभग। हरित बाली रोग किस फसल से संबंधित है? धान से, बाजरा से, सरसों से या मूंगफली से? तो हरित बाली रोग है, ग्रीन ईयर डिजीज बोलते हैं, और ग्रीन ईयर डिजीज आपका ये बाजरा से संबंधित है। किससे संबंधित है? बाजरा से संबंधित है। आगे हम लोग बात करते हैं टिट्टी केल का जन्मदाता है। टिट्टी केल का जन्मदाता कौन है? गेहूं एवं मक्का, गेहूं एवं राई, जौ एवं मक्का, जौ एवं राई। तो टिट्टी केल का जन्मदाता, टिट्टी केल का जो जन्मदाता है वो याद रखना गेहूं और राई है। इसको 1890 में एक टिट्टी के, आपका टिट्टी केल जो निकाली गई थी, इसकी एक वेराइटी है बी टी फोर्टी सिक्स, याद रखना आप लोग। और दूसरी टी फोर्टी सिक्स के बाद एक चीज़ और आपको याद रखना है कि ये रिम्फू द्वारा 1890 में इसको विकसित किया गया था। ठीक है, ये मानव निर्मित धान है, याद रखें। आलू का वानस्पतिक नाम क्या है? सब लोग जानते हैं आलू का वानस्पतिक नाम क्या है आपका Pisum sativum, Solanum nigrum, Solanum tuberosum या आपका एक और क्या है, क्रावेमस लेनेटस। तो याद रखें आलू का जो बॉटनिकल नाम है वो है सोलेनम ट्यूबरोसम। पाइसम सटाइवम मटर का है, सोलेनम नाइग्रम आपका किसका है, ये मकोई का है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा लंबी अवधि का प्रकाश चाहने वाला पौधा नहीं है। जी हाँ, लॉन्ग डे जो प्लांट्स है वो कौन सा नहीं है? मटर, लोबिया, बरसीम या जई। तो बच्चों आपको पता होगा, इनका एक ट्रिक है, मैं आपको बता देता हूँ। इसका आंसर वैसे लोबिया होगा। ये लोबिया आपका खरीफ ऋतु की है, बाकी आप देख रहे होंगे मटर, बरसीम और जई, ये तीनों आपकी रबी ऋतु को हैं। तो वो आपको क्या है, कम अवधि के प्रकाश चाहने वाली फसलें है ना। आपकी सिर्फ कौन सी लंबी अवधि प्रकाश का चाहने वाला पौधा नहीं है, वो कौन सा नहीं है, लोबिया नहीं है, बाकी सभी आपके उनके लिए लंबी अवधि का प्रकाश चाहिए। ठीक है, ये ध्यान रखना है, ये रबी और खरीफ दोनों होता है। खरीफ सीजन की जितनी फसलें होती हैं वो आपकी कौन सी होती है, कम अवधि चाहने वाली फसलें, कम प्रकाश चाहने वाली कह सकते हैं। चुकंदर किस कुल से संबंधित है? क्रूसीफेरी, मालवेसी, कंपोजिटी या चीनोपोडेसी। तो चुकंदर का जो कुल है बच्चों वो है आपका चीनोपोडेसी। कौन सा है? चीनोपोडेसी कुल का पौधा है। सोयाबीन में कितने परसेंट प्रोटीन पाया जाता है? बयालीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत या पचास प्रतिशत। तो याद रखना आपका सोयाबीन में बयालीस प्रतिशत क्या पाया जाता है? प्रोटीन, और बीस प्रतिशत तेल पाया जाता है, मतलब ऑयल पाया जाता है। ये ध्यान रखें थोड़ा सा।
दलहनी फसलों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है कौन? एजोटोबैक्टर, राइजोबियम, नाइट्रोबैक्टर या नीलहरित शैवाल। तो बच्चों याद रखना, दलहनी फसलों में राइजोबियम नामक बैक्टीरिया पाया जाता है उनकी जड़ों में, जो कि वायुमंडल से नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। मक्के के पौधे में सिल्क पहले निकलते हैं या टेसल पहले निकलता है, उपरोक्त साथ साथ निकलते हैं या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखें मक्का के पौधे में नर फ्लावर टेसल पहले निकलता है। टू फोर डी एक महत्वपूर्ण खरपतवार नाशी है, कौन सी फसल के लिए बेस्ट होता है? चना, कपास, जौ एवं मूंग। तो याद रखना टू फोर डी वैसे इसमें गेहूँ गेहूँ होता तो सबसे बेस्ट माना जाता है, गेहूँ में इसका उपयोग करते हैं, लेकिन जो भी गेहूँ जैसा होता है तो इसमें भी हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। और जो टू फोर डी होता है बच्चों, ये आपका चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों को नष्ट करता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखें। अमेरिकन कपास सामान्यतः कितनी दूरी पर रोपित की जानी चाहिए? पैंतालीस इंटू तीस सेंटीमीटर, साठ इंटू साठ सेंटीमीटर, साठ इंटू पैंतालीस सेंटीमीटर या पचहत्तर इंटू साठ सेंटीमीटर। तो अमेरिकन कपास जो है सामान्यतः पैंतालीस इंटू तीस सेंटीमीटर पर आपको बोया जाता है। रो से रो की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी आपकी रखी जाती है। मृदा संरचना संबंधित है किससे? मतलब मृदा संरचना क्या है? कणाकार का वितरण से मतलब है कि मिट्टी के कणों के विन्यास से है, कि मिट्टी के कणों के समुच्चयन से है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखना मृदा संरचना से संबंधित है वो मिट्टी के कणों के विन्यास से, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, मृदा सॉइल स्ट्रक्चर कहा जाता है। यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में पाई जाती है? सब लोग जानते होंगे, अमोनिकल रूप में, एमाइड के रूप में, नाइट्राइट के रूप में या नाइट्रेट के रूप में। तो यूरिया में जो नाइट्रोजन पाई जाती है बच्चों, वो एमाइड के रूप में पाई जाती है। दो ही फर्टिलाइजर हैं, एक तो यूरिया है, दूसरा कैल्शियम साइनामाइड है, जिसमें नाइट्रोजन एमाइड के रूप में पाई जाती है। काली कपासी मिट्टी प्रचुर होता है, काली जो कपास के लिए बेस्ट मिट्टी मानी जाती है उसमें प्रचुर मात्रा में होता है क्या? मोंटमोलिनोनाइट होता है, इलाइट होता है, क्योलिनाइट होता है या क्लोराइट होता है। तो बच्चों याद रखें काली मिट्टी में जो प्रचुर मात्रा में होता है वो होता है मोंटमोलिनोनाइट, ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखेंगे। कौन से राज्य में प्रति हेक्टेयर फलों की उत्पादकता सर्वाधिक है? ये आप लोग कंफ्यूजन हो जाएगा इसमें, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात या बिहार। तो याद रखें अब की बार का अगर डाटा हम लोग देखें तो मध्य प्रदेश का प्रति हेक्टेयर उत्पादन में फर्स्ट नंबर आया है। पके हुए फलों में कौन सी गैस निकलती है? सब लोग जानते हैं, अमोनिया, एथाइलिन, मीथेन या सभी। तो पकी हुए फलों में जो गैस निकलती है वो निकलती है एथिलीन, और एथिलीन गैस ही इन फलों को पकाने के काम आती है, ठीक है बच्चों। तो आज की वीडियो में इतना ही, लगभग आपके साठ क्वेश्चन हो गए, साठ क्वेश्चन कंप्लीट कराए हैं मैंने, आपको पता चल गया होगा। और आपके कितनी क्वेश्चन सही हुई एक कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएँ बच्चों। और आप लोग तैयारी करते रहें पीएटी की, कोई दिक्कत नहीं है। क्रॉप एनिमल हम पर छोड़ दीजिए, क्रॉप एनिमल पूरा हम करा ही रहे हैं आपको। थोड़ा केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ, बायो उनको थोड़ा आप लोग कहीं से एडजस्ट कर लीजिए, है ना, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा? वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल न भूलें। तो बच्चों आज की वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बच्चों नमस्कार।